हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। अगर आप नए होंगे, आपको कुछ नहीं भी आता होगा vocab में, तो आप बड़ी आसानी से हमारे क्लास के साथ सीख सकते हैं। कैसे सीख सकते हैं? तो इसमें हम नया टेक्निक क्या यूज करते हैं, तो इसमें हम नया यूज करते हैं Mnemonics टेक्निक्स, पिक्चर टेक्निक। ठीक है, तो मैं आपको वर्ड के Mnemonics बताता हूँ और पिक्चर के माध्यम से आपको चीजें याद करवाता हूँ। और बहुत सारे ऐसे वन वर्ड होते हैं या फिर इडियम एंड फ्रेज होते हैं जिनको मैं इंसिडेंट या स्टोरी से रिलेट करके भी आपको समझाता हूँ, ताकि आपको चीजें लंबे समय तक याद रहे। इसका फायदा कहाँ मिलता है? तो इसका फायदा तब मिलता है जब आप exam देने जाते हो, आपके सामने क्वेश्चन आता है तो आपको अचानक से स्ट्राइक कर जाता है कि सर ने इस Mnemonics से, इस पिक्चर से मुझे ये चीज बताया था, इस स्टोरी से रिलेट करके मुझे ये बताया था। तो आप बड़ी आसानी से क्वेश्चन को क्या कर पाते हो, आंसर कर पाते हो और अपने नंबर को क्या कर लेते हो, सिक्योर कर लेते हो। ठीक है, तो हमारी ये क्लास डेली 5 पी एम पे होती है, मंडे टू फ्राइडे, और सैटरडे संडे अगर आप कमेंट करते हो तो मैं स्पेशल क्लास लाता हूँ, आप जिस भी टॉपिक पे बोलते हो उस पर। ठीक है, तो हम जो पढ़ते हैं वो क्या, इसकी प्रैक्टिस भी जरूरी है। तो प्रैक्टिस का सबसे अच्छा साधन होता है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन। ठीक है, तो मैं इसमें आपको रिसेंट exam के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी कंप्लीट करवाता हूँ। ठीक है, डिस्कस करवा देता हूँ। ठीक है, तो जैसा कि आप हमारे क्लास का जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि अभी हमारी, अभी तक हमारी 43 क्लास सक्सेसफुली हो चुकी है। आज हमारा एपिसोड 44 है। ठीक है, और जैसा कि आप जुड़े होंगे तो आपने देखा होगा कि कैसे मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको करवाए थे, बहुत सारे क्वेश्चन क्लास में vocab करवाए थे। तो अभी जो रिसेंट exam हुए हैं उसके जब मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ तो आप देख पा रहे हो कि कैसे बहुत सारे क्वेश्चन सिमिलर है, ठीक है, रिपीट हो रहे हैं और बहुत सारे क्वेश्चन हमारे क्लास से है। ठीक है, एंटोसिनो, इडियम फ्रेज। ठीक है, तो देख पा रहे हो कि इतने कम क्लास में ही बहुत चीजें आपको डिस्कस कर दी गई है, तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल क्लास है। ठीक है, तो जैसा कि आपको पता है कि english grammar भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी exam के लिए, तो उसको मद्देनजर रखते हुए हम क्लास में एक सेक्शन रखते हैं जहाँ पे हम इंपॉर्टेंट english grammar के रूल भी डिस्कस करते हैं, जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन आपके exam में आते हैं। ठीक है, तो ये कंप्लीट क्लास है आपके लिए। ठीक है, जहाँ पे आप लर्न भी करते हो, प्रैक्टिस भी करते हो और ग्रामर के रूल भी सीखते हो। ठीक है, वो, वो भी बहुत कम समय में। ठीक है, तो चलिए बिना देरी के अपने क्लास को शुरू करते हैं। तो हमारे क्लास के साथ बने रहे शुरू से लास्ट तक और जाने कि क्या-क्या नया होता है। ठीक है, तो जैसा कि अगर आप हमारे क्लास के साथ जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि मैं क्लास के एंड में एक वो एक क्वेश्चन देता हूँ। ठीक है, होमवर्क क्वेश्चन होता है जिसको आपको आंसर करने पड़ते हैं। एक लिमिटेड टाइम फ्रेम में करता हूँ तो मैं इंक्लूड करता हूँ, वरना मैं आपका जो कमेंट होता है इंक्लूड नहीं कर पाता हूँ, लेकिन आपके जवाब जरूर देता हूँ, रिप्लाई जरूर करता हूँ। ठीक है, तो कल के क्लास का जो होमवर्क था उसका सही आंसर किया है मधुलिका पाटिल ने और स्कोर भी शेयर किया है। ठीक है, तो आप लोग भी इनसे सीखें और आप लोग भी अपना स्कोर शेयर करें और कमेंट में आंसर करें। ठीक है, होमवर्क का। चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपना क्लास और जानते हैं कि आज का पहला वर्ड कौन सा है। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है कंट्राडिक्ट। कंट्राडिक्ट मतलब क्या होता है? खंडन करना, ठीक है। कन्फ्रंट, डिस्प्यूट, डिनाई, ठीक है। अगर आप किसी भी चीज को कंट्राडिक्ट करते हो, ठीक है, तो आप क्या करते हो, उस चीज को मानते नहीं, उससे क्या करते हो, उसको डिनाई करते हो, ठीक है। तो डिनाई भी इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। कन्फ्रंट करते हो, ठीक है, तो कन्फ्रंट भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। और जब किसी की बात नहीं मानते हो, उससे कंट्राडिक्ट करते हो, तो क्या होता है, आपके बीच में क्या हो जाता है, डिस्प्यूट हो जाता है, ठीक है। तो डिस्प्यूट भी क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। और अगर बात कर लें हम इसके Antonyms की, तो Antonyms क्या हो जाएगा, कंफर्म और वेरीफाई, ठीक है। अगर आप किसी भी चीज को कंफर्म कर लेते, वेरीफाई कर लेते हो, तो आपके बीच में क्या नहीं होता, डिस्प्यूट नहीं होता, ठीक है। तो कंट्राडिक्ट का जो सही Antonyms हो जाएगा वो हो जाएगा कंफर्म और वेरीफाई, ठीक है। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट वर्ड की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है कंट्रावीन। कंट्रावीन मतलब क्या है, अवहेलना करना, ठीक है। अगर आप अवहेलना करते हो किसी भी चीज की तो क्या करते हो, उल्लंघन करते हो, तो उसको क्या बोलते हैं, ब्रीच, वायलेट, इन्फ्रिंज, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ से क्या कह रहा है कि ही contravened the official secret act, ठीक है। इसने क्या किया, उल्लंघन कर दिया, किसकी, तो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की, ठीक है। तो कंट्रावीन मतलब क्या होता है, अवहेलना करना या उल्लंघन करना, ठीक है। तो इसके Antonyms क्या हो जाएंगे, तो Antonyms हो जाएगा ओबे, असिस्ट, ठीक है। अगर आप किसी भी चीज का पालन कर रहे हो, ठीक है, ओबे मतलब रूल को पालन कर रहे हो, ठीक है, तो ये इसके क्या हो जाएंगे, Antonyms हो जाएंगे, किसके, तो कंट्रावीन के, ठीक है। कंट्रावीन के Antonyms क्या हो जाएंगे, ओबे, असिस्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कंट्राइट। कंट्राइट मतलब क्या होता है, पछतावा, ठीक है। जब आपको पछतावा होगा, ठीक है, तो आप रिग्रेटफुली होंगे, ठीक है, असेम्ड होंगे, शर्मिंदगी महसूस होगी, ठीक है। पछतावा होता है तो क्या होता है, शर्मिंदगी महसूस होती है कि मैं रिग्रेट करता, पछतावा करता कि मैंने ये चीज क्यों किया, ठीक है। तो ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। कॉन्ट्राइट के सिनोनिम्स क्या क्या होंगे, तो रिग्रेटफुल, अपोलोजेटिक, असेम्ड, ठीक है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कौन है ये, आप इसको पहचानते होंगे, ठीक है। तो जब सजा सुनाई गई, जब इसको सजा सुनाई गई तो सलमान खान ने क्या किया, अपना सर नीचे कर दिया ग्राउंड के तरफ और विजुअली कॉन्ट्राइट, ठीक है। कॉन्ट्राइट मतलब क्या हुआ, उसे पछतावा हुआ, ठीक है। जब सजा सुनाई गई तब इन्हें क्या हुआ, पछतावा हुआ, ठीक। और बात कर ली इसके Antonyms की तो क्या हो जाएगा, अनअपोलोजेटिक, ठीक है। याद रखना कॉन्ट्राइट का जो Antonyms हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, अनअपोलोजेटिक, और सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, अपोलोजेटिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है कंट्रोल। कंट्रोल मतलब क्या होता है, नियंत्रण करना। अगर आप किसी भी चीज पे कंट्रोल कर रहे हो तो उसको क्या कर सकते हो, रेगुलेट कर सकते हो, उसका संचालन कर सकते हो, उस पर कमांड कर सकते हो, ठीक है, उस पर रूल कर सकते हो, ठीक है। तो कंट्रोल के ये सब क्या हो जाएंगे, सिनोनिम। क्या क्या होंगे, रेगुलेट, कमांड, रूल, ठीक है। और बात कर लें Antonyms की, तो Antonyms क्या हो जाएंगे, हेल्पलेस, अबेंडन, फॉर्स, ठीक है। आप किसी भी चीज को ऐसे बेसहारा छोड़ रहे हो, मतलब क्या उस पर नियंत्रण नहीं कर रहे हो, उस पर रेगुलेट नहीं कर रहे हो। हेल्पलेस है तो उस पर क्या कर रहे हो आप, कमांड नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट वर्ड है कंट्रोवर्ट। कंट्रोवर्ट मतलब क्या है, प्रतिवाद करना, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो सिंपली कॉन्ट्राडिक्ट। अभी बताया कि कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं तो क्या करते हैं, आप लोगों को क्या कर देते हो, खंडन कर देते हो, तो क्या कर देते हो, चैलेंज दे देते हो कि नहीं मैं सही हूँ, ठीक है, मैं तुम्हारे बात से एग्री नहीं हूँ, ठीक है। आप डिनाई कर देते हो, ठीक है। आप उसके लिए क्या कर लेते हो, डिबेट कर लेते हो, ठीक है। तो ये सब हो जाएंगे इसके सिनोनिम कंट्रोवर्ट के, ठीक है। तो एंटोनिम्स क्या होगा, आप उससे अगर सहमत हो जाए, ठीक है, उसकी बात मान ले, तो क्या होगा, डिस्प्यूट नहीं होगा, कॉन्ट्राडिक्शन नहीं होगा, कॉन्ट्राडिक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो कंट्रोवर्ट का एंटोनिम्स हो जाएगा अफर्म, एग्री, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि वन वर्ड का सेशन होता है, ठीक है, तो उसमें आज का पहला वन वर्ड है वो क्या है, चार्जिंग। चार्जिंग मतलब क्या है, झुंझलाहट, ठीक है। तो क्या होता है जब आप सैड होते हो, ठीक है, आपको कोई बात परेशान करता है, ठीक है, आपको ऐसा लगता है कि मेरी बेइज्जती हो गई है, तो आप क्या हो जाते हो, उदास हो जाते हो, तो आपको वो चीज क्या करता है, इरिटेट करता है। तो जब इरिटेट होते हैं तो उसी को बोलते हैं झुंझलाहट, ठीक है। तो vexation for humiliation of disappointment, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। जैसे कि ये मैच हार गया तो क्या क्या कर रहा है बेचारा, झुंझला गया है, ठीक है, चार्जिंग हो गया, उसको ऐसे शर्मिंदगी महसूस हो रही है, ठीक है, कि इसने जो कार्य किया उसके प्रति क्या हो रहा है, डिसअपॉइंट हो रहा है, उसको शर्मिंदगी महसूस हो रहा है कि ये मैच से मैं कैसे हार गया, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं चार्जिंग, झुंझलाहट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट मैंने आपको यही दिया था, ठीक है, यही पूछा था आपसे कल होमवर्क में कि a child who is believed to have been secretly left in exchange for another, ठीक है, मतलब क्या होता है, चेंजलिंग, मतलब बदला हुआ बच्चा, ठीक है, ऐसा बच्चा जो कि विश्वास किया जाता है कि इसको सेक्रेटली, गुप्त रूप से इसको क्या कर दिया गया, बदल लिया गया, दूसरे बच्चे से एक्सचेंज कर लिया गया, ठीक है, तो उसको क्या कर दिया, चेंज कर दिया, मतलब चेंज, ठीक है, चेंज मतलब क्या होता है, बदलना, ठीक है, तो चेंज कर दिए बच्चे को, ठीक है, लिंग से याद रखना लिटिल, लिटिल क्या थे, बच्चे थे, तो चेंजलिंग कर दिए मतलब बदला हुआ बच्चा, ठीक है। देख पा रहे हो कैसे शैतान बच्चे को बदल दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है चैपल। चैपल मतलब क्या होता है, छोटा गिरजा, ठीक है। A small building room use for Christian worship in a school, prison, large private house etc, ठीक है। तो चैपल क्या होता है, छोटा गिरजाघर होता है, अगर बहुत एक छोटा बिल्डिंग होता है, ठीक है, आप एक बोल सकते हो कि एक छोटा बिल्डिंग या रूम होता है क्रिश्चियन वर्शिप, क्रिश्चियन लोग जहाँ पे वर्शिप करते हैं, तो वो कहाँ हो सकता है, स्कूल में भी हो सकता है, ठीक है, जेल में भी हो सकता है, या लार्ज प्राइवेट हाउस होगा, बहुत बड़े महल होंगे उसमें भी हो सकता है, तो उसी को बोलते हैं चैपल, उसको बोलते हैं छोटा गिरजा घर, ठीक है, छोटा होता है इसलिए छोटा गिरजा घर बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले।
नेक्स्ट है करिश्मा, ये मैं आपको बता रखा हूँ, ठीक है, मैंने आपको शुरुआत के क्लास में ही बताया था जब मैं एंटोसिनो करवाया था, सी से स्टार्ट हुआ था, तो करिश्मा, करिश्मा मतलब क्या होता है, आकर्षण, ठीक है, कंपेलिंग अट्रैक्टिवनेस और चार्म डैट कैन इंस्पायर और इन्फ्लुएंस, ठीक है। करिश्मा क्या होता है, आकर्षण होता है, ठीक है, कोई बंदा हो, ठीक है, वो क्या होता है, करिश्मेटिक होती है, वो क्या करते है, चमत्कारित रूप से कुछ भी करे तो लोग उसके तरफ क्या होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं, ठीक है, तो वही होता है कंपेलिंग अट्रैक्टिवनेस और चार्म डैट कैन इंस्पायर और इन्फ्लुएंस, ठीक है, आपकी जो चार्म होती है जो लोगों को इंस्पायर करती है, इन्फ्लुएंस करती है, ठीक है, उसी को बोलते हैं करिश्मा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है करिश्मेटिक। करिश्मेटिक क्या होता है, आकर्षण, ठीक है, exercising a compelling charm which inspire devotion in others, ठीक है, ऐसे ही ऐसी चीज, ठीक है, जो कि दूसरों को क्या कर दे, इंस्पायर कर दे, ठीक है, डेवोशन जगा दे उनके अंदर कि नहीं आपको फॉलो करें, तो क्या होंगे आप, करिश्मेटिक होंगे, ठीक है, आकर्षक होंगे, ठीक है, जो लोगों को कंपेल करता है कि नहीं इसका चार्म इतना अच्छा है कि लोग कंपेल हो जाते हैं, लोग उससे इंस्पायर हो जाते हैं, कुछ ऐसा आप करोगे, अच्छा करोगे तो लोग आपसे क्या हो जाएंगे, इंस्पायर हो जाएंगे, ठीक है, और आपको अपना क्या मानेंगे, आइडल मानेंगे, ठीक है, और आपको ही फॉलो करेंगे, तो उसी को बोलते हैं वो जो आपका फीलिंग आया, ठीक है, आपसे जो लोग इन्फ्लुएंस हुए उसी को बोलते हैं करिश्मेटिक, आकर्षक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि इडियम एंड फ्रेज के सेशन होते हैं, ठीक है, तो आज का पहला इडियम है बी वर्ल्ड्स अपार्ट, ठीक है, अगर आप दुनिया से अलग हो, ठीक है, तो क्या हो सकता है, आप बहुत ही अलग हो गए, ठीक है, अगर दुनिया से अलग हो, अलग ही दुनिया बना रखे हो, ठीक है, तो हो सकता है आप क्या हो गए, बहुत गलत हो गए, ठीक है, या बहुत अलग हो गए, ठीक है, तो बी वेरी डिफरेंट, ठीक है, बी वर्ल्ड्स अपार्ट मतलब क्या है, बी वेरी डिफरेंट, अगर अलग दुनिया से आए हो तो आप बिल्कुल क्या हो गए, अलग हो गए, ठीक है, कंप्लीटली डिफरेंट, ठीक है। देख पा रहे होंगे ये जो दो दुनिया है वो क्या है, एक दूसरे से अलग, ठीक है, तो एक दूसरे से क्या है, डिफरेंट है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बियर डाउन। बियर डाउन मतलब क्या था, गुस्से से किसी की ओर तेजी से बढ़ना, ठीक है, आप जब बहुत ज्यादा गुस्से में होते हो और किसी की तरफ बढ़ते हो गुस्से से, उसी को बोलते हैं बियर डाउन, ठीक है। और आपने बियर को देखा होगा, ठीक है, तो वो आपकी तरफ कैसे आता है, एकदम गुस्से में आता है और बहुत ही तेजी से आता है, तो वहीं से आया है बियर डाउन, ठीक है। To move quickly towards someone in a determined and threatening way, ठीक है, आप किसी की तरफ गुस्से से जाते हो, क्यों जाते हो, उसको धमकाने के लिए, ठीक है, ऐसा लगता है कि आप उसको धमकाओगे, ठीक है, तो आप किसी की तरफ बहुत ही गुस्से में जाते हो तो उसी को बोलते हैं बियर डाउन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है बियर फ्रूट, मतलब क्या है, मीठा फल। ये वही फल है जो आप बोलते हो ना कि सब्र का फल मीठा होता है, तो वही है bear fruit, produce positive result, ठीक है। जब पॉजिटिव रिजल्ट आते हैं तो उसी को क्या बोलते हैं, यू बियर फ्रूट, ठीक है। तो lastly his efforts bore fruit and he clear competitive exam, ठीक। जब आप कॉम्पिटिटिव exam निकाल लोगे तो क्या होगा, आप क्या करोगे, बियर करोगे फ्रूट, ठीक है। तो प्रोड्यूस करोगे पॉजिटिव रिजल्ट। कब करोगे, जब आप कॉम्पिटिटिव exam निकाल लोगे। तो बियर फ्रूट मतलब क्या होता है, मीठा फल। तो मीठा फल कब होगा, जब आप पॉजिटिव रिजल्ट दोगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बियर इन माइंड, ठीक है। अगर आप दिमाग में बियर रख रहे हो मतलब क्या रख रहे हो, ध्यान रख रहे हो, ठीक है, रिमेम्बर, ठीक है। बियर इन माइंड मतलब क्या होता है, रिमेम्बर, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बियर द ब्रंट ऑफ, ठीक है। क्या है, बियर द ब्रंट ऑफ मतलब क्या होता है, सबसे ज्यादा तकलीफ झेलने वाला, ठीक है। और आप क्या करो, क्या झेल रहे हो, जला झेल रहे हो, ठीक है, आप जल गए हो उसको भी सह रहे हो, ठीक है, बियर कर रहे हो, ठीक है। तो वही होता है सबसे ज्यादा तकलीफ झेलने वाला। Suffer the worst of something, bear the maximum fury, ठीक है। अगर आप किसी भी चीज से सफर कर रहे हो, बहुत ज्यादा तकलीफ होगा, ठीक है, बहुत ही भयानक तकलीफ से सफर करते हो, उसी को बोलते हैं बियर द ब्रंट ऑफ, ठीक है। देख पा रहे होंगे आप फिगर से, आप रिलेट कर पा रहे होंगे किस मूवी से रिलेटेड है, ठीक है। तो आपको चीजें लंबे समय तक याद रहेगी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको हम भानुमति का पिटारा कहते हैं, जिसको जब हम की से ओपन करते हैं, ठीक है, ऐसा ओपन होता है तो उसमें से क्या निकलता है। अगर आप रेगुलर बने होंगे हमारे क्लास से तो आपको पता होगा कि उसमें से क्या निकलता है। अगर आप न्यू हैं तो मैं बता दूं कि जब इसको ओपन करते हैं तो क्या निकलता है। तो जब ओपन होता है तो उसमें से क्या निकलते हैं, हंड्रेड गोल्डन रूल। किस चीज के, तो english grammar के। इसका हेल्प कहाँ आता है, तो इसका हम यूज करते हैं एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के जो क्वेश्चन होते हैं उनको करेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो एक साथ हम सौ रूल तो डिस्कस कर नहीं सकते क्योंकि क्लास बहुत लंबी हो जाएगी और आपके लिए भी हेक्टिक हो जाएंगी चीजें प्रैक्टिस करना, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि अपने क्लास में एक एक रूल डेली डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने फोर्टी थ्री रूल डिस्कस कर दी है, ठीक है। तो आज हम रूल करेंगे फोर्टी फोर्थ डिस्कस, ठीक है। तो चलिए जानते हैं कि आज का रूल कह क्या रहा है, ठीक है। तो आज का रूल कर रहा है इन कंपेयरिंग टू थिंग्स, ठीक है। जब आप दो चीजों का कंपेयर करेंगे तो वहां पे कंपेरेटिव डिग्री यूज होगा, ठीक है, सुपरलेटिव डिग्री का यूज नहीं होगा, ठीक है। याद रखना, दो चीज है तो कंपेरेटिव होगा, ठीक है, दो से ज्यादा होता है तब हम क्या यूज करते हैं, सुपरलेटिव, ठीक है। तो चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। Which is the best of two, ठीक है, यहाँ पे बात हो रही है दो की, ठीक है। तो दो के लिए कौन सा यूज करेंगे, कंपेरेटिव, और बेस्ट क्या है, सुपरलेटिव है, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो सही क्या हो जाएगा, which is the better of the two, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो आप इस पे बेस्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है, ताकि आपको चीजें और भी अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेक्शन की तरफ कि मेरा नेक्स्ट सेक्शन क्या है।
तो अगला सेशन है हमारा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, ठीक है, जहाँ पे हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो अभी तक हमने 14 जुलाई के तीनों शिफ्ट के क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे शिफ्ट 4 के क्वेश्चन की, ठीक है। तो आपको 10 सेकंड मिलते हैं और आपको क्वेश्चन के आंसर करने पड़ते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है आपको एंटोनिम्स बताना है किसका, विकेट का, ठीक है। चार ऑप्शन है, वर्चुअस, सैवेज, फेयर्स, वाइल, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे। इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो विकेट मतलब कौन होता है? विकेट मतलब क्या होता है? बुरा, ठीक है, जो व्यक्ति बुरा हो, ठीक है, वीसीएस हो, ठीक है, वीसीएस हो, ऑफुल हो, ठीक है, डॉबी हो, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट एंटोनिम्स हो जाएगा वो क्या होगा? वर्चुअस। वर्चुअस मतलब क्या होता है? भला, ठीक है, जो इंसान भला हो, क्या कह सकते हो आप उसको? गुड कह सकते हो, ठीक है, पायोस कह सकते हो, सेक्रेड कह सकते हो, ठीक है। ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। सैवेज मतलब क्या होता है? असभ्य। सैवेज कौन होते हैं? असभ्य, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो वेंडल, ठीक है, और क्या बोल सकते हो? बुरिस, ठीक है, बुरिस भी क्या है? इसके सिनोनिम्स है। फायर्स मतलब क्या होता है? भयंकर, ठीक है। फायर्स मतलब क्या होता है? भयंकर, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो वायलेंट, कोई भी चीज वायलेंट हो गया, ठीक है, हॉरिड हो गया, तो वो सब क्या होंगे? भयंकर होंगे। तो ये सब क्या होंगे? इसके सिनोनिम्स होंगे। वाइल मतलब क्या होता है? नीच, ठीक है, जो नीच हो, ठीक है, इसको क्या बोल सकते हो आप? डेस्पिकेबल बोल सकते हो, ठीक है, जो नीच होता है उसको क्या बोल सकते हो? डेस्पिकेबल, ठीक है, जिससे आप घृणा करोगे, नीच होगा, ठीक है। और क्या बोल सकते हो? सॉर्डिड, ठीक है, सॉर्डिड भी क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है कि आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, ठीक है। A person who doesn't believe that God और गॉड्स एग्जिस्ट। चार ऑप्शन है, इरेवरेंट, एथिस्ट, प्रोफेन, मोनेस्ट्री, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? एथिस्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको ईडियम का मतलब बताना है, ठीक है। ईडियम क्या है? शार्प प्रैक्टिसेस, ठीक है, डिसऑनेस्टी, फ्रिक्वेंटली, ब्रीफली, नियर बाय, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे, बहुत ही इजी ईडियम है। आई होप आप सब लोग अभी तक आंसर कर चुके होंगे।
तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो इस ईडियम का सही आंसर क्या होगा, डिसऑनेस्टी, ठीक है। अगर आप कोई शार्प प्रैक्टिस करते हो मतलब क्या हो, आप क्या हो, बेईमान हो, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है, ठीक है, किसका, मॉडरेट का, ठीक है। चार ऑप्शन है, सस्टेनेबल, कंसिडरेबल, रिस्पेक्टफुल, रिस्पेक्टेबल, रीजनेबल, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे। इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो मॉडरेट मतलब क्या होता है, नरम। कोई भी चीज मॉडरेट है तो क्या नरम है, सॉफ्ट है, और क्या है चीज, रीजनेबल है। तो इसका करेक्ट सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, रीजनेबल, ठीक है। सस्टेनेबल मतलब क्या होता है, टिकाऊ, ठीक है, जो कि रिलायबल हो, रिलायबल सोर्स हो, ठीक है, सस्टेनेबल बोलते हैं। कंसिडरेबल मतलब क्या होता है, विचारणीय, जिस पे विचार किया जाए, थिंकेबल बोल सकते हो आप चीजों को, ठीक है। तो कंसिडरेबल को क्या बोल सकते हो, थिंकेबल, और क्या बोल सकते हो, ट्राइबल, ठीक है, जिसको ट्राई कर सकते हो, ट्राइबल। रिस्पेक्टेबल कौन होते हैं, आदरणीय होते हैं, रिप्यूटेड, ऑनर्ड, ठीक है, रिप्यूटेड, ठीक है, ऑनर्ड, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है परस्यू, परयूज का, ठीक है, परस्यू नहीं है, परयूज है। चेक, ड्रॉ, परसू, नैरेट, ठीक है, फटाफट आंसर करेंगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो पर, परयूज मतलब क्या होता है, ठीक है, परयूज का जो सही सिनोनिम्स हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, चेक, ठीक है। परयूज मतलब क्या होता है, चेक करना, ठीक है। आप किसी को चेक करते हो तो क्या करते हो, ऑब्जर्व करते हो, ठीक है, अवलोकन करते हो, ठीक है। तो आप बोल सकते हो इसको ऑब्जर्व, और क्या बोल सकते हो आप, स्कैन। ऑब्जर्व करते हो तो क्या करते हो, चीजों को स्कैन करते हो। ड्रॉ मतलब क्या होता है, खींचना, ठीक है। अब कोई भी चीज जब खींचते हो तो क्या बोल सकते हो आप, इसको एग्जर्ट बोल सकते हो, ठीक है, पुल बोल सकते हो, ठीक है, और क्या बोल सकते हो, सक बोल सकते हो, ठीक है। परस्यू मतलब क्या होता है, आप कोई भी चीज क्या करते हो, फॉलो करते हो, ठीक है। जैसे कि आप कोई डिग्री परस्यू करते हो तो उसको क्या करते हो, फॉलो करते हो, ठीक है। आप उसके पीछे भागते हो, ठीक है, उसको पूरा करने के लिए, तो क्या हो सकता है, रन आफ्टर, ठीक है। ये भी इसके क्या है, सिनोनिम्स है। नैरेट आपको पता है, नैरेट मतलब क्या होता है, बयान करना, ठीक है। बयान कैसे करते हैं, तो टेल, किसी को सुनाते हैं, ठीक है, टेल, ठीक है, डिफाइन, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट आपको क्या बताना है, ईडियम बताना है, ठीक है। इस वर्ड के लिए ईडियम बताना है, made a big fuss about a small problem, ठीक है। इसके लिए अप्रोप्रिएट ईडियम क्या होंगे, get a taste of your own medicine, barking up the wrong tree, add insult to injury, a storm in a tea cup.
तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। ये बहुत ही इजी इडियम है और बहुत बार पूछा जा चुका है, ssc ने बहुत बार पूछा है, तो आप सभी को ये याद हो गया होगा। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? स्ट्रॉम इन अ टी कप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपसे पूछा है Antonyms. Antonyms बताना है डिरीजन का। चार ऑप्शन है, डिसइंटीग्रेशन, टर्मिनेशन, एडमायरेशन, एस्टिमेशन, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे। इसी के टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो डेरिजन का जो Antonyms होगा वो क्या हो जाएगा? एडमायरेशन, ठीक है। डेरिजन मतलब क्या था? उपहास करना, ठीक है। मॉकरी बोल सकते हो आप, ठीक है। किसी का उपहास कर रहे हो तो क्या करो, उसका जोक कर रहे हो, मॉकरी कर रहे हो, और क्या बोल सकते हो आप, मजाक उड़ा रहे हो, ठीक है। फ्लॉट भी बोल सकते हो, रेडिक्यूल बोल सकते हो, ठीक है। डिसइंटीग्रेशन मतलब क्या होता है? विघटन करना है। डिसइंटीग्रेट करना, विघटन करना मतलब क्या होता है? सेपरेट कर देते हो, डिटैचमेंट कर देते हो, आइसोलेट करना चाहते हो, ठीक है। तो डिसइंटीग्रेशन मतलब क्या होगा? विघटन, सेपरेशन, डिटैचमेंट, ठीक है। ये सब इसके सिनोनिम्स होगा। टर्मिनेशन मतलब क्या होता है? आप किसी भी चीज को समाप्त कर देते हो, पुट समथिंग एट एंड, तो एंड हो जाएगा, ठीक है। किसी चीज को क्लोज कर देते हो, टर्मिनेट कर देते हो, ठीक है। अगर एक्सपायरी आ जाए चीज को तो क्या हो जाता है? टर्मिनेट हो जाता है, ठीक है। एडमायरेशन मतलब क्या होता है? प्रशंसा करना, ठीक है। किसी की आप प्रशंसा कर रहे हो, प्रेज, ठीक है। और क्या बोलते हैं? लॉर्ड, ठीक है। ये सब मैं आपको करवा रखा हूँ। स्टीम, ठीक है। ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। एस्टिमेशन मतलब क्या होता है? आकलन करना, ठीक है। आप किसी भी चीज का आकलन करते हो तो क्या करते हो? एस्टिमेट करते हो, ठीक है। तो एस्टिमेट बोल सकते हो, ठीक है। और आकलन करते हो कब? इडक्ट भी बोल सकते हो इसको, ठीक है। इडक्ट भी होता है, ठीक है। इडक्ट मतलब भी क्या होता है? आकलन करना। तो ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है, अ बुक और set of book giving information about all area of knowledge, ठीक है। इंसाइक्लोपीडिया, डिक्शनरी, वॉल्यूम, एंथोलॉजी, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे, बहुत इजी है। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया हो। तो वो बुक जो हर इंफॉर्मेशन दे, हर एरिया का, उसको क्या बोलते हैं? इंसाइक्लोपीडिया, ठीक है। बहुत ही इजी था। डिक्शनरी आपको पता है, वॉल्यूम पता है, एंथोलॉजी पता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। ये सब मैं करवा रखा हूँ, ठीक है, एंथोलॉजी वगैरह करवा रखा हूँ। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको क्या बताना है? Synonyms बताना है मैचिंग का। चार ऑप्शन है, अपॉइंटिंग, डिस्टिंग्विशिंग, एडोरिंग, रिजेम्बलिंग, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे।
ठीक है, तो इसका टाइम अप हो चुका है, ठीक है। तो इसका जो सही सिनोनिम्स है, मैच करना मतलब क्या है, ठीक है, रिजेंबल करना है, ठीक है। इसका सही सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, रिजेंबलिंग। कोई भी चीज मैच कर रहा है मतलब क्या है, उससे मेल हो रहा है, ठीक है, रिजेंबल कर रहा है, तो क्या है, होमोलोगस है, ठीक है। और कोई भी चीज होमोलोगस हो गई तो एक दूसरे से मैच करेगा, ठीक है, कॉपी है इसका, ठीक है। अपॉइंटिंग मतलब क्या होता है, नियुक्ति, ठीक है, आप किसी को की नियुक्ति करते हो उसी को बोलते हैं अपॉइंटिंग, ठीक है। डिस्टिंग्विशिंग मतलब क्या होता है, डिस्क्रिमिनेट करना, ठीक है, डाइवर्जेंट, डाइवर्जेंट, ठीक है, डाइवर्जेंट बोल सकते हो, डिस्क्रिमिनेट बोल सकते हो, ठीक है। डिस्टिंग्विश कैसे करते हो, डिस्क्रिमिनेट करके, अंतर बता के, ठीक है, डाइवर्जेंट करके, ठीक है। एडोरिंग आपको पता है, एडोरिंग मतलब क्या होता है, ग्रीट, रिस्पेक्ट, ठीक है, आप किसी को जो रिस्पेक्ट देते हो, प्यार देते हो, ठीक है, उसी को बोलते हैं एडोरिंग, ठीक है। तो क्या करते हो आप, किसी को ग्रीट करते हो तो कैसे करते हो, प्यार से करते हो, उनको क्या देते हो, रिस्पेक्ट देते हो, ठीक है, ग्रीट करते हो तो रिस्पेक्ट देते हो, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। तो आपको इसके लिए वन वर्ड बताना है, इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए वन वर्ड बनाना है। क्या है, a person falsely claiming to have a special knowledge और स्किल, ठीक। तो इसके लिए आपको वन वर्ड बताना है, ठीक है। कब से कब तक बताना है, तो 5:30 पी एम से लेके 10 पी एम सेम डे, ठीक है, ताकि मैं आपके कमेंट इंक्लूड कर सकूं अगले क्लास में, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर से जरूर बताएं। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दे वीडियो को, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें vocab सीखनी है एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है, और कम से कम समय में vocab भी सीखना है, english भी डिस्कस करना है, ठीक है, प्रीवियस के क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करना है, तो उन्हें आप जरूर से जरूर शेयर कर दे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।